Hello friends, welcome back to my channel. So friends, आज के वीडियो में चेहरे के अनचाहे बालों को या फिर हाथ पैरों की बढ़ती हेयर ग्रोथ को आप घर की चीजों से कैसे रिमूव कर सकते हैं, उसके लिए एक बहुत ही आसान सा घरेलू नुस्खा आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी। फ्रेंड्स, कुछ लोगों के अपर लिप्स वाले एरिया पे या फिर कानों के आसपास बहुत ज्यादा facial hair आ जाते हैं। कहीं पार्टी फंक्शन में जाना होता है तो सबसे पहले ध्यान आता है कि इनको कैसे रिमूव किया जाए। ऐसे में या तो फ्रेंड्स हम पार्लर के चक्कर लगाने लगते हैं कि फटाफट से इन्हें रिमूव करें, या फिर फ्रेंड्स हम पार्टी में ही जाना छोड़ देते हैं। तो ऐसा नहीं है। आज जो घरेलू नुस्खा मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी इसे आप झटपट से बनाकर रेडी कर सकते हैं। फेस के साथ साथ आप अपने हाथ पैरों की बढ़ती हेयर ग्रोथ को भी इस रेमेडी के सहारे रिमूव कर सकते हैं। मैं दावे के साथ कहती हूँ कि आज की ये रेमेडी आपके अनवांटेड हेयर को जड़ से निकाल के एकदम बाहर फेंकेगी, एकदम स्किन को एकदम क्लियर करेगी। सो आज की ये रेमेडी बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा कमाल धमाल मचाने वाला है। उन लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाला है जो अपने facial hair, अपने अनवांटेड हेयर से बहुत ज्यादा परेशान हैं। तो फ्रेंड्स, पूरी प्रोसेस को जानने के लिए कि इसे कैसे यूज करना है, कैसे बनाना है, इसके लिए आपको बस वीडियो को एंड तक जरूर देखना होगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आज का ये वीडियो आपको जरा सा भी हेल्पफुल एंड यूजफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरीके के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो बिना देरी करते चलिए आइए फटाफट से अब अब अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
पहले सेम फ्लेम पे मैंने रख लिया है तवा और उसके ऊपर रखी है एक स्टील की कटोरी, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ एक चम्मच के करीब आता है तो उसको पिघलाने के लिए यहाँ मैं गरम तवे वाला मेथड यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद शहद में फ्रेंड्स आधा चम्मच के करीब ही मैं चीनी ऐड कर दूंगी और जब ये मेल्ट होने लगेगा, पिघलने लगेगा शहद, तो चीनी भी उसमें घुलने लगेगी। आप चाहें तो डबल बॉयलर मेथड या फिर माइक्रोवेव भी कर सकते हैं शहद और चीनी को इस तरीके से। इसके बाद फ्रेंड्स मैं इसमें आधा नींबू का रस जो पूरा है वो इसमें मैं ऐड कर दूंगी। एक्चुअली फ्रेंड्स ये जो हम रेमेडी बना रहे हैं ये हम होममेड वैक्स बनाएंगे। जो लेमन होता है, अगर आपकी स्किन पर दाग धब्बे हैं तो उनके दाग धब्बों को ये हल्का करता है, लाइटन अप करता है, स्किन को स्पॉटलेस देता है।
बना देता
इसके बाद फ्रेंड्स तीनों चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। चीनी यहाँ घुल जानी चाहिए शहद और नींबू के रस में। यदि आपके पास टाइम कम है तो आप पिसी हुई चीनी का भी यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स
मैंने इस होममेड वैक्स को बना लिया है और इसके बाद फ्रेंड्स मैं इसमें एक विटामिन ई कैप्सूल का ऑयल ऐड कर दूंगी। यदि आपके पास विटामिन ई कैप्सूल का ऑयल नहीं है तो आप यहाँ पर कुछ ड्रॉप्स कोकोनट ऑयल्स की भी डाल सकते हैं।
ये ऑयल हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, स्किन में चमक लेके आता है। यदि थ्रेडिंग वैक्सिंग करा करा के आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई एंड डल हो गई है तो इस तरीके की वैक्स यदि आप घर में करते हैं फ्रेंड्स तो आपकी स्किन ड्राई भी नहीं होगी, डल भी नहीं होगी और आपके चेहरे पर किसी तरीके के दाने भी नहीं होने वाले हैं। बाहर की वैक्स कराने से कई बार हमारे facial hair रिमूव तो हो जाते हैं, लेकिन हमारे चेहरे पर दानों की समस्या हो जाती है। आपने नोट किया होगा थ्रेडिंग कराने से, अपर लिप्स कराने से कई बार हमारे उस जगह दाने निकल आते हैं, क्योंकि हमारे पोर्स ओपन हो जाते हैं और फिर उनकी हम ढंग से केयर नहीं करते हैं, उनमें धूल मिट्टी जाती है तो हमारे वहाँ दानों की समस्या निकल आती है। तो इस तरीके से जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी उस तरीके से आप अपने फेस की वैक्सिंग करेंगे, मॉइस्चराइजिंग करेंगे, जिस भी मेथड से बताऊंगी आप वैसा सेम करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी मिलने वाला है और आपके फेशियल हेयर से आपको छुटकारा मिलने वाला है। चेहरे के दाग धब्बे भी दूर होंगे और चेहरे पे किसी तरीके की परेशानी
नहीं होगी। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरी रेमेडी बनके रेडी हो गई है। इसको चेक करके फ्रेंड्स मैं बताती हूँ कि ये किस तरीके की रेमेडी बनके तैयार होगी। तो ये काफी चिपचिपी बनेगी, एकदम से आपकी स्किन पर इस तरीके से ये चिपक जाएगी। आप देख सकते हैं, मैं इसे टेस्ट करके भी आपको दिखा रही हूँ। तो आपको सेम कंसिस्टेंसी में ही इस रेमेडी को इस तरीके से तैयार करना है।
सो फ्रेंड्स, रेमेडी बनके तैयार हो गई है। स्किन पर कैसे अप्लाई करें कि आप इसे अपने अनवांटेड हेयर को इंस्टेंटली रिमूव कर सकें, ये मैं आपको आगे की वीडियो पर करके दिखाने वाली हूँ। सो वीडियो पर बने रहें। साथ ही फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने जो पैर की हेयर ग्रोथ है उसे रिमूव करके दिखाने वाली हूँ, क्योंकि बहुत से ऐसे कमेंट आते हैं कि मैम आपके तो फेस पर जो अनवांटेड हेयर है ही नहीं, आपके पैर हाथ पर भी हेयर ग्रोथ है नहीं। तो मैं आपको पूरा लाइव प्रूफ करके दिखाने वाली हूँ। सो वीडियो पर बने रहें एंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करें। सो चलिए ये भी करके मैं आपको दिखा देती हूँ।
रबड़ की तरह रेमेडी बनके तैयार हो जाएगी। हल्की सी गुनगुनी ही होगी तो ही फ्रेंड्स आप इसको इस्तेमाल करिएगा, वरना ये जम जाएगी तो फिर इसको यूज करने में आपको आने वाली है प्रॉब्लम। तो यहाँ थोड़ी सी ये गर्म है, इस तरीके से स्पून की हेल्प से आप फिंगर से जैसे भी आप कंफर्टेबल हो अपने हेयर वाले पोर्शन पे इस रेमेडी को आप लगा लेंगे। तो यहाँ मैं आपको एक पैच टेस्ट जो होता है, मतलब पैर के जो हेयर है थोड़े से रिमूव करके दिखाने वाली हूँ कि किस तरीके से ये रेमेडी आपकी हेयर को रिमूव करेगी। सो फ्रेंड आप देख सकते हैं फिंगर से इस तरीके से मैंने इस रेमेडी को स्प्रेड कर लिया है। चीनी से बनी ये अमेजिंग होम रेमेडी, ये वैक्स आपकी स्किन पे इसे डीपली हेयर को रिमूव करेगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसको जब स्किन पे इस तरीके से लगा लेंगे, रब करते हुए हल्का सा आप इस रेमेडी को जब रिमूव करेंगे तो आप देखेंगे जो हेयर है वो निकल के रूट से बाहर आ जाएगा। लाइव प्रूफ मैं करके दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हेयर वहां से रिमूव हो गया है। आजू बाजू हेयर अभी भी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जहां मैंने वैक्स को लगाया था वहां का हेयर रिमूव हो गया है। तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि इस तरीके से इस रेमेडी को आप तैयार करेंगे तो आप हंड्रेड परसेंट अपने अनचाहे बालों से छुटकारा इजीली पा जाएंगे। सो फ्रेंड बची हुई जो ये रेमेडी है उसे आप इस तरीके से डैप डैप करेंगे तो यदि आपकी स्किन पर जितने भी डेड सेल्स हैं, व्हाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स हैं, वो भी इजीली रिमूव हो जाएंगे। सो बहुत ही अच्छी रेमेडी है, आप वीडियो देखते ही जरूर ट्राई कर लीजिएगा।
सो फ्रेंड्स, facial hair को रिमूव करने के लिए भी सेम मेथड यूज़ करना है आपको।
आपको अपनी स्किन को पहले क्लीन कर लेना है जहाँ के भी आपको फेस के हेयर रिमूव करने हैं। सपोज आप अपर लिप्स के हेयर रिमूव कर रहे हैं तो वहाँ के स्किन को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। उसके बाद इस वैक्स को आप अप्लाई करेंगे एंड अपवर्ड डायरेक्शन में जब इस वैक्स को आप रिमूव करेंगे तो आपके अनवांटेड हेयर एकदम रूट से निकल के बाहर आ जाएंगे। स्टिकी हेल्प से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
सो फ्रेंड, जब आप इस वैक्स को रिमूव कर लेंगे तो एक गुनगुने पानी में आप एक कोई भी वेट टॉवल हैंकी डिप करके अपनी स्किन को अच्छे से वॉश
कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड, ताकि जितनी भी चिपचिपाहट है वो सब रिमूव हो जाए। उसके बाद फ्रेंड स्किन को मॉइस्चराइज करना आप बिल्कुल मत भूलिएगा। स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज कर लीजिएगा, या फिर आप यहाँ एलोवेरा जेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप अपना कोई भी फेवरेट मॉइस्चराइजर यहाँ यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप घर में ही अपना पैसा, टाइम बचाए, अपनी स्किन को बिना किसी तरीके का नुकसान पहुंचाए अपने अनचाहे बालों से मिनटों में छुटकारा पा सकते हैं। सो मुझे तो ये रेमेडी बहुत ही ज्यादा पसंद आई, आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की होम रेमेडी आप सभी को पसंद आई होगी। सो अनवांटेड हेयर से छुटकारा पाना चाहते हैं, इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो ये रेमेडी आपके लिए, आप इसे जरूर ट्राई करिएगा। रिजल्ट कैसे मिले हैं प्लीज मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड साथ ही कमेंट करके ये भी जरूर बताइएगा कि आप मेरी वीडियो को किस शहर से वॉच करें, ताकि मैं भी जान पाऊं कि मेरी वीडियो कहां तक पहुंच पा रही है। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया या फिर आज आप मुझे पहली बार देख रहे हैं, इस तरीके की रेमेडीज देखना पसंद करते हैं तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूं तो उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके एंड आप मेरी वीडियो वॉच। साथ ही फ्रेंड्स, वीडियो को आपने यहाँ तक देखा है, वीडियो से कोई भी इंफॉर्मेशन मिली हो या फिर वीडियो का कोई भी पार्ट यदि आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो, मैं Vibha इस वीडियो को अब यही करने जा रही हूँ एंड जल्दी मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए। Thank you for watching, bye bye.